कलर्स टीवी के पॉपुलर सीरियल choti sarrdaarni में चल रहा है धमाकेदार ट्रैक। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Bollywood Spy. वेल, जैसा कि हम एपिसोड में देखते हैं, सेहर को बुखार आया होता है और वो राजवीर से इशारों में बात करती है। राजवीर उसके इशारे नहीं समझ पाता है और ऊट पटांग सी हरकतें करने लगता है। दरअसल राजवीर को सेहर की भाइयों ने बताया होता है कि जब सेहर को बुखार आया होता है तो वो इरिटेट हो जाती है। वहां पर मासी जी और दीदा परेशान हुए रहते हैं कि कब राजवीर और सेहर एक हो जाएंगे। दीदा मासी से कहती है कि मैंने एक डिफ्यूजर स्पेशल जापान से मंगाया है जो बंदे का मूड चेंज कर देती है। फिर दीदा वो डिफ्यूजर राजवीर और सेहर के कमरे में लगा देती है। आगे राजवीर सेहर को खाना खिलाता है और आगे हम देखते हैं कि मासी जी ने दीदा से शर्त लगाई होती है कि सेहर और राजवीर का कुछ नहीं होगा। आगे राजवीर और सेहर को अजीब फीलिंग होने लगती है और फिर राजवीर की नज़र उस डिफ्यूज़र पर जाता है और वो उसे फिर बंद कर देता है। आगे सेहर को ठंड लगती है और वो राजवीर को उसे कसकर गले लगाकर सोने कहती है और फिर हम दोनों में एक रोमांटिक मोमेंट सीन भी देखते हैं। आगे जब सुबह हो जाती है तो दीदा राजवीर को वीडियो कॉल करती है और दोनों एक साथ सोते दिखाई देते हैं। दीदा खुशी से उछलती है और मासी जी से कहती है कि उन्होंने शर्त जीत ली। आगे हम देखते हैं कि मासी जी दीदा पर भड़क जाती है और कहती है, तू मत भूल, मैं वही मासी हूँ, तू मेरे चौखट पर आई थी छोटे से राजवीर को लेकर बेसहारा, और मेरे से ही तूने सारे राजनीति के दाव पेच सीखे हैं। मैं वही हूँ जिसने तुझे और तेरे पति के छोड़ने के बाद अपनाया था, जिसने तुझे एक मामूली हर्षदीप से दीदा जी बनाया, और तू मेरी ही बात काट रही है। भूल गई तू वो 16 जनवरी की सुबह। वेल, यहाँ पर एपिसोड खत्म हो जाता है। वेल, सोचने वाली बात यह है कि 16 जनवरी को दीदा के साथ क्या हुआ था। आखिर 16 जनवरी का राज क्या है दीदा का? वेल, वहीं ये भी देखना होगा कि क्या कभी सेहर और राजवीर एक हो पाएंगे। जानने के लिए देखना ना भूले choti sarrdaarni। टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।